आज हम बात करने वाले हैं Health ID के बारे में Health ID एक digital wallet है जिसमें आपके Health की पूरी बायोडाटा पूरी रिपोर्ट रहता है यानि Health ID में आपकी जो भी आपने एलाज कराया है वो पूरा रिपोर्ट आपके Health ID में रहता है जैसे आपने कहीं गया किसी डंगे के पास गया वहां प बिल्ली से हैं और भी आप दिहार आ रहे हैं तो आप दिहार में किसी डंगे के पास गए और वहां पना बॉड़ी को चेक अप करवाया तो जो आप यह बनाए रही है रहेगा वह यह जो यह हैल्थ हैडी डंटो को दीजिए रहा ना तो वह डंगर आपके Health ID के एक्सिस करक बहुत देख सकता है बहुत ही तरीका Health ID को आप बनवाकर बहुत ही तरीका से आप रहेगा सकते है क्लेके एक्सिस करके मैं आपका बहुत ही आसानी से आपका रह भी कर सकते हैं इंजिनियर राजा और मैं आज बताने वाला हूं कि आप किस तरीका से Health ID बनाएंगे क्योंकि Health ID इंडिया में कुछ selected ही एस्टेट में अभी पूरे इंडिया में पूरे एस्टेट में अभी लेवल नहीं है तो आप अपना Health ID काई से बनवाएंगे इसी किलिए मैं आपको वीडियो में बताने वाला हो डेटेल से बताने वाला हूं कि किस तरीका से आपना Health ID बना आएंगे तो इस वीडियो में आप लास तक बने देखें चले वीडियो को सुर कर लेते हैं SHUT UP AND SIT DOWN हम बात करने वाले हैं Health ID के बारे में Health ID जो है नहीं एक दिश्चल ओलेट है जिस में आपकी Health का दिश्चल रिकॉर्ड रहता है आपकी हेल्ठ की आपको कौन सी विमारी हुई थी आपको कौन से प्रिक्टि प्रिकिप्टें आपको दिया गया था कौन-कौन सी मेडिसीन आपको दी गई थी कौन-कौन से आपने टेस्ट कराये थे ये सारा डेटा आपकी हेल्थ आईडी में सेव रहेगा इसका फायदा ये होगा कि आप जब भी कोई होस्पिटल में जाएंगे तो आपको उहां पर आपकी हेल्थ के बारी में आपको कुछ भी बताने क जुरूद नहीं पड़े गी बहलो की हेल्थ आइडी के एकसेश करके अपकी पूरी हेल्थ हिस्ट्री को देख सकते हैं जिसमें आपकी सही तरीके से एलाज हो सकता है इसी तरीके से आप जो भी टेस्ट कराएंगे एक्जाम्पल आपने बलड टेस्ट कराया तो उसकी ID भी आपकी health जो है ID जो है उसमें आपकी सेथ हो जाएगी तो इससे आप जब भी अलाज के लिए जाएंगे तो आपको دوبारा से बलड टेस्ट टारने की जुरुवत नहीं पड़ेगी बल्कि होस्पिटल आपकी हेल्थ आइडी के एकसिस करके आपकी बलड टेस्ट रिपोर्ट को देख सकता है हेल्थ आइडी का रेस्टेशन अभी कुछी एस्टोट में जो एस्टेट है उसमें शुरू हुआ है जैसे यहां पर आप देख सकते हैं यहां नमानिक कोबार आइसलेंड है चंडीगड है दादर नागर हवेली है डामू एंड्यू है लख्षदीफ है और यहां पर देख भ सकते हैं जैसे की मेरा एक होहन रहता है चंडीगड में तो मैं आपको यहां पे हैल्थ यहां पर पर करता हुंगा चलिए आपको हैल्थ आडी आपको करेंके देखाता है तो यहां करने के लिए पर नाम आच चुका यहां पर सबिल हम कर देंगे continue स्कूर्ल डौन करके नीच में लिंक होना चाहिए क्योंकि आपको उसन पी एक ओडिपी आएगा अगर आपका हार कार्ड में मुवाइल नंबर जेल किन दूसरा ऑप शन के वर किरने का यहां देख रहे हैं डालने के बाद यहां आओ टाड़ एक तरह एक करेंगे इस पड़त एपना टाल देता हूँ अगर आप भी ऐसे की जग़ा आपके पास ओटीपी और तो आहाप यहांwriting से यह संविट करने क्वाफ गरता कुछ इस तरह सबये और अपन हो क्या जाए है देख रहे हैं के फ़स्ट नेम आपको डादना पड़ेगा मीड़े नेम लास्ट ने इसके यहाँ अहाँ हेल्ड आईडी-अप डालसकते हैं अगरय अभीश्वल लेवल हूद यहाँ पर पासवर्ट में दालेंगे पासवर्ट में कैसा होना चाहिए जैसे मेरे नाम है क्रेंगा नेयर थ। जो भी आपका कड़्ट ओबार्ट है वह आपको छूच कर लेना है इसके पड़ आप देख रहे है, यहां पर यहां पड़ता, यहां पर यहां पाद यहां पर देख सकते हैं, तो यहां gender choose करने के बाद simply हम यहां कर देंगे submit करने के बाद आप यहां पर देख सकते हैं पुछी इस तरह से मेरा open होके आ चुका है इसके वचे प्रफाल निकाल सकते हैं कि आप यहां पर देख सकते हैं कि फोटो भी इसमें एड हो चुका है जीसके बाद आप इसको सिंप्ल तरीकाप से डाउनलोड भी slider जान uso कार्द मैं यहां हेल्थ कार्ड कुछ inis तरीका से हैं लाइप देख सकते हैं निया Eye to Dude पендवे अब अपने घररेज में शेफ कर सकते हैं और शाथ ही इसको आप प्रिंट करके रख भी बहुत ही आसाने साप यूज भी कर सकते हैं टायम आप इसी साइड पे किले करेंगे किलिक करनेंगे सीसी 96- 500, आडि नमर बीदा आडी नमब्र हीजिए हो इसकोर आप टो यहां पर हैसि नमर भी आहां सकते हो यहां पर हेल्ट्र। और यहां पर कशिए किसी हम इसमें आप एडिटिंग कर सकते हैं और कोई भी डीटल यहां से आप हैंगत हैं किंद्स कर सकते हैं अब आपका ये पर्मानेन्ट रेल्स हाईड आपका नंबर है ये आपका पर्मानेंट बन चुका है किसी भी होस्पिटल में अगर आप इलाज के ले जाएंगे तो वहां पे आप ये नंबर सुफ़ करेंगे तो वहां पर आपका जो फिर हाईड depends हश्चाण के नंबर की करें कर सकते हैं बना सकते हैं तो आपने किस ताविका से हम है विदियो पसंद आया होगा अगर पशंद आया है तो विडियौ को लाइक करें अपने फ्रेंच के साथ भी कोमेंट करके कुछ सकते हैं